हेलो दोस्तों, आज हम ssc stenographer 2020 जो दिसंबर में हुआ था उसमें number series से आए हुए सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Number series के क्वेश्चन में लॉजिक लगता है तो ये टाइम लेते हैं, ठीक है, इसमें आपका टाइम लगता है। और मिसिंग नंबर के क्वेश्चन जो मैं सारे करा चुका हूँ, जो भी स्टेनोग्राफर में पूछे गए थे, अगर आपको उनकी प्रैक्टिस करनी है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। Number series के भी मैं कई सारे क्वेश्चंस करा चुका हूँ जो लेटेस्ट आए हुए हैं, C H S L, C G L जो अभी हुआ था, आप उनकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। बाकी और क्वेश्चन चाहिए तो आप दो साल पहले भी मैंने जो पेपर हुआ था S S C C H S L 2019 और सी जी एल 2019 उसके भी क्वेश्चन कराए हुए हैं। तो आप इस तरीके से इतने क्वेश्चन कर लेंगे तो ये इनफ है। तो आप इन क्वेश्चनों को करें, आपके आने वाले जो भी exam है उसके लिए इम्पोर्टेंट हैं और इसमें आपको नए क्वेश्चन मिलेंगे, लेटेस्ट क्वेश्चन मिलेंगे। और आप देखेंगे कि अगर आप इन क्वेश्चनों को कर लेते हैं तो कई क्वेश्चन में पिछला जो पैटर्न यूज हुआ है पिछले क्वेश्चनों में वही पूछा गया होगा, तो आपको रिपीट पैटर्न में क्वेश्चन मिलेंगे, इससे आपको फ़ायदा ही मिलेगा, ठीक है। और क्वेश्चन आपको नए क्वेश्चन मिलेंगे, आपको कहीं बुक में इस तरीके के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे जो लेटेस्ट हैं। अगर मिलेंगे भी तो आपको कोई प्रीवियस ईयर बुक में मिलेंगे जो आपको खरीदनी पड़ेगी और अभी लेटेस्ट आई नहीं होगी, ठीक है। तो आप इस तरीके से इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले आप खुद से सॉल्व करें, मैंने यहाँ पे आंसर हाइड किया हुआ है, इससे आपको पता चलेगा कि आप कितने क्वेश्चन कर पा रहे हैं। अगर आप सारे क्वेश्चन कर पा रहे हैं तो आपकी प्रैक्टिस अच्छी है। अगर कुछ क्वेश्चन आपसे नहीं हो रहे हैं तो आप उन्हें नोट कर सकते हैं, उसमें क्या पैटर्न लगा हुआ है उसे आप नोट कर सकते हैं, ताकि उस टाइप का अगर क्वेश्चन आ गया है तो आप उस पैटर्न को सोच सकें। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है, यहाँ पे जो आपको बात ध्यान में रखनी होती है number series में, आपको गैप देखना होता है। गैप देखेंगे फिर उस गैप को देखते हुए आपको लॉजिक समझ में आता है कि वो गैप में कहीं स्क्वायर वाला लॉजिक तो नहीं है, कहीं क्यूब तो नहीं है। इस तरीके से आप देखेंगे प्राइम नंबर देख सकते हैं, गैप प्राइम नंबर का होता है, ठीक है। अगर बड़े नंबर आ रहे हैं तो मल्टीप्लाई करके हो सकता है, गैप अगर ज़्यादा आ रहा है तो मल्टीप्लाई करके हो, हो सकता है। ये सारी चीज़ें मैं कई बार बता चुका हूँ। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो आप इसे करें, पहले क्वेश्चन पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है आप, क्योंकि सारे number series के क्वेश्चन हैं, तो इसे आप करें, सोचें यहाँ पे क्या होगा, तो फिर मैं उसके बाद आपको लॉजिक बताऊंगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे नाइन फोर, ठीक है, चौरानबे छत्तीस अट्ठारह है। अगर आप गैप देखें तो गैप देख के आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पे देखें लॉजिक क्या है। तो यहाँ पे जो लॉजिक है, अगर आप देखो जो ये नाइन फोर है, नाइन फोर को नाइन और फोर को आप आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको नेक्स्ट नंबर मिलता है थर्टी सिक्स, ठीक है। सेम आप देखें थर्टी सिक्स है, थ्री और सिक्स को आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको नेक्स्ट नंबर मिलता है अट्ठारह। और अब नेक्स्ट नंबर के लिए आपको किसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एक और आठ को, तो आपको क्या मिलेगा आठ। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो आप देखें ऐसा लॉजिक आपने पहले भी कभी किया है किसी क्वेश्चन में, तो इसका जो आंसर है यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर आठ आंसर है और किस तरीके से आया आपने देख लिया, लॉजिक आपका ये है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट में देखें यहाँ पे आप किस तरीके से करेंगे, तो यहाँ पे आप देखें गैप देखें किस तरीके से हो सकता है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, अगर आप देखें 44 के बाद 22 आ रहा है तो कम हो रहा है, तो कैसे आएगा? अगर आप 44 का हाफ कर दें तो आपको 22 मिल जाता है। फिर उसके बाद देखें 22 को, फिर 22 है नेक्स्ट, तो 22 को एक से मल्टीप्लाई करेंगे 22 मिलेगा। फिर 33 कैसे आएगा ये आपको देखना है। यहाँ पर अगर आप गैप देख के करेंगे तो उससे नहीं होगा, क्योंकि गैप आपका एक बार कम है फिर फिर बढ़ रहा है, ठीक है, इस तरीके से फिर बराबर है। तो यहाँ पे आपका जो होता है मल्टीप्लाई वाला केस होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे इसे आप कैसे करेंगे। अगर आपको 22 चाहिए तो आपको 44 को वन बाई टू से डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, 22 मिल जाएगा, ठीक है, इस तरीके से 22 मिलेगा। नेक्स्ट आप देखें 22 को आप एक से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि आधा आधा बढ़ते रह रहा है, तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे नेक्स्ट नंबर मिल रहा है 22, ठीक है, समझ में आ रहा है। फिर 22 को आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तीन बट्टे दो से, यानी कि आधा बढ़ेगा एक में आधा, तो तीन बट्टे दो से तो थर्टी थ्री हो जाएगा, ठीक है। फिर थर्टी थ्री को आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, दो से करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, एक फिर बढ़ जाएगा, एक बट्टे दो आधा बढ़ रहा है, ठीक है, तो सिक्सटी सिक्स मिलेगा। अब आपको यहाँ पे सिक्सटी सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करना है, दो में आधा और जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच बट्टे दो। तो यहाँ से आप देखें कितना आ जाएगा, ये तैंतीस होगा, दो तिया छः, दो तिया छः, और तैंतीस पंचे कितना होता है, एक सौ पैंसठ। तो इस तरीके से आप सोच सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके को कई लोग ऐसे भी सोच सकते हैं, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप इस तरीके से करें, आपका सोचने का तरीका अलग हो सकता है, ठीक है। आपने देखा सबसे पहले हमने क्या किया, चौवालीस को जीरो पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया तो हमें नेक्स्ट नंबर मिला बाईस। बात वही है, यहाँ पे आधा है तो यहाँ पे हम जीरो पॉइंट फाइव कर रहे हैं। उसके बाद हमने बाईस को फिर पॉइंट फाइव बढ़ा दिया, एक से मल्टीप्लाई किया तो बाईस मिला। फिर बाईस को हमने किससे मल्टीप्लाई किया, वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया तो हमें कितना मिला, थर्टी थ्री मिला। अब थर्टी थ्री को फिर पॉइंट फाइव बढ़ाएंगे वन पॉइंट फाइव में तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास सिक्सटी सिक्स आ जाएगा। तो अब किससे करेंगे, सिक्सटी सिक्स को टू पॉइंट फाइव से, ठीक है, बात एक ही है, पाँच बट्टे दो कहें या टू पॉइंट फाइव कहें, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे वन सिक्सटी फाइव। तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा किस तरीके से हमने ये क्वेश्चन किया, ठीक है। अच्छे क्वेश्चन लग रहे होंगे आपको, ठीक है, कुछ हटके लग रहे होंगे, यानी कि आपने प्रैक्टिस की होगी। अगर पहले C H S L C G L में इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस की होगी तो आपको वही क्वेश्चन रिपीट पैटर्न वही दिख रहा होगा और कुछ अच्छा लग रहा होगा, यानी कि कुछ नया आपको दिख रहा होगा। तो इस तरीके से अगर आपने प्रैक्टिस की है, आपसे हो रहे हैं तो आपकी तैयारी अच्छी है, ठीक है, आप सही तैयारी कर रहे हैं। अगर नहीं हो रही है तो आप इन क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए जिसमें आपको दिक्कत हो रही है। बाकी जो ईजी क्वेश्चन है वो तो आप कर ही लोगे, जिन क्वेश्चनों में आपको दिक्कत होती है उसे आप नोट कर लीजिए, क्योंकि वो पैटर्न आप वहाँ पे सोच पाएंगे अगर उस टाइप का क्वेश्चन आता है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसे सोचें यहाँ पे क्या होगा, करने के लिए ट्राई करें, ठीक है, किस तरीके से आप करेंगे, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, आप सोच सकते हैं यहाँ पे।
अब यहाँ पे अगर आप गैप देखेंगे तो गैप आपको सेम नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप देखें यहाँ से, अगर आप देखें इकसठ से तिहत्तर देखेंगे, यहाँ आपको कितने का गैप मिलेगा, यहाँ पे आप गैप देखेंगे नौ तीन बारह का गैप मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बारह का गैप मिला। उसके बाद यहाँ पे आप देखें नौ में से तीन आपका छः सोलह का गैप मिला। और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे कितने का मिलेगा, इलेवन चौदह का। देखो यहाँ बारह मिला, सोलह मिला, चौदह मिला, फिर दस मिला। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं गैप आपको अटपटा मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप फिर से लॉजिक देंगे तो प्लस माइनस इस तरीके से होगा। अब बाकी आप देखें, जैसे मैंने अगर बताया है, अगर आपको मेरी बात ध्यान में होगी तो मैंने आपको कहा है कि प्राइम नंबर का भी यहाँ पर गैप होता है, ठीक है, प्राइम नंबर भी हो सकता है। अब आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये जो सारे नंबर है ना, सैंतीस, इकसठ, seventy three, eighty nine, one zero three, one one three, ये सारे क्या हैं, प्राइम नंबर है। तो ये सारे प्राइम नंबर है, तो इसमें जो आपका ऑप्शन में होगा वो भी आपका प्राइम नंबर होना चाहिए। आप देखेंगे आपको एक ही ऑप्शन दिख रहा है जो प्राइम नंबर है, वो कौन सा है, सेकेंड ऑप्शन। तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब ये कैसे है आपको मैं बताता हूँ। आप देखेंगे थर्टी सेवन प्राइम नंबर होता है, ठीक है। थर्टी सेवन के बाद प्राइम नंबर क्या होते हैं, फोर्टी वन और फोर्टी थ्री, और फिर क्या आता है, फोर्टी सेवन। तो इन दो प्राइम नंबर को छोड़ दिया गया है और 47 लिखा गया है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद 47 के बाद प्राइम नंबर क्या आते हैं, fifty five, fifth sorry fifty three आता है, ठीक है, 53 और आपका 59, और फिर कौन सा आता है, 61। अब इन दोनों प्राइम नंबर को छोड़ दिया गया है तो 61 आया है। समझ रहे हैं आप किस तरीके से यहाँ पे हम कर रहे हैं। अब 61 के बाद प्राइम नंबर क्या होते हैं, 67 और 71। तो इन दोनों को प्राइम नंबर को हमने छोड़ देना है और नेक्स्ट प्राइम नंबर आपके पास 73 आ रहा है। समझ में आ रहा होगा किस तरीके से, यानी कि एक प्राइम नंबर के बाद जो दो प्राइम नंबर है उनको छोड़ दिया गया, नेक्स्ट प्राइम नंबर लिखा गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे, यहाँ पे भी हम दो ही करेंगे। तो हमने देखा पैटर्न यहाँ पे देखा इस तरीके से, हम यहाँ से चेक करेंगे 47 से, फिर आप 73 के बाद देखें 79 और 83 को आप छोड़ देंगे तो आपके पास कौन सा प्राइम नंबर आएगा, 89 आएगा। तो ये आप देख सकते हैं 89 आया हुआ है। तो 89 के बाद आप दो प्राइम नंबर 97 और 101 को छोड़ देंगे तो आपके पास कौन सा आएगा, आपके पास 103 आएगा। 103 के बाद आप 107 और 109 को छोड़ेंगे तो आपके पास कौन सा आएगा, 113। तो आप देख सकते हैं जो लॉजिक यहाँ पे लगाया गया है इस तरीके से यहाँ पे लॉजिक लगाया गया है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर एक दूसरे तरीके से भी मैं आपको बताता हूँ। अगर यहाँ पे 37 है, ये क्वेश्चन मार्क है, ये आपका 61 है, 73 है, 89 है, 103 है और 113 है। अगर यहाँ पे आप अल्टरनेट देखें, ठीक है, अल्टरनेट किस तरीके से देखेंगे, अगर आप यहाँ पे अल्टरनेट देखें तो आप देखेंगे सैंतीस के बाद इकसठ, एक को छोड़ के एक, और यहाँ 89, 89 के बाद 113। अब इनमें गैप देखें क्या है, अगर आप 37 से आप इकसठ में जाएंगे तो आपका कितना होगा, तो यहाँ पे आप कहेंगे 23 24, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फोर करना पड़ेगा। और ट्वेंटी फोर फिर सिक्सटी वन से एट्टी नाइन जाएंगे तो आप देखें नौ में से एक आठ और आठ में से छः दो अट्ठाईस का गैप है। फिर यहाँ देखेंगे इसमें कितने का है, तो यहाँ आप देखेंगे इलेवन हो गया और चौबीस, तो यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फोर का है, ठीक है, फिर से प्लस ट्वेंटी फोर का। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि सबसे पहले क्या हुआ है, प्लस फोर हुआ है और फिर यहाँ पे माइनस फोर हुआ है, इस तरीके से जा रहा है। तो सेम आप यहाँ भी देखें, दूसरे वाला जो आपका दूसरा आपका यहाँ पे सीरीज होगी अल्टरनेट वाली, यहाँ से देखें तो यहाँ पे देखें अगर आप सेवेंटी थ्री से तीन में से तीन जीरो, दस में से सात तीन, तीस का है तो सबसे पहले प्लस फोर हो रहा है, तो तीस में प्लस फोर होगा तो यानी कि यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स का गैप होना चाहिए था, ट्वेंटी सिक्स का गैप होगा तभी तो यहाँ से प्लस फोर करके थर्टी आएगा। तो आप देखेंगे एट्टी नाइन में से आप ट्वेंटी सिक्स, सॉरी यहाँ पे हम किस में जा रहे हैं, हाँ सेवेंटी थ्री में से हम ट्वेंटी सिक्स माइनस करेंगे, तो आप यहाँ पे माइनस करेंगे तो तेरह में से छः जाएगा सात और छः में से दो चार, तो सैंतालीस से तिहत्तर में गए प्लस छब्बीस किया और तिहत्तर से एक सौ तीन में गए तो प्लस थर्टी किया। तो आप समझ सकते हैं कि अल्टरनेट गैप वाला है, ठीक है। ये लॉजिक भी आप सोच सकते हैं, इससे भी आपका आंसर फोर्टी सेवन ही आएगा। लेकिन यहाँ पर सबसे जो पहले मैंने आपको बताया ईजी सा आपको यही नज़र आ रहा होगा, सारे प्राइम नंबर आपको नज़र आ रहे होंगे, तो आपका ऑप्शन में आप देखें और एक ही प्राइम नंबर है, यही इसका आंसर हो जाएगा। और प्राइम नंबर भी किस तरीके से है वो भी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में देखें यहाँ पे किस तरीके से इसे करेंगे, सोचें क्या लॉजिक होगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ आप यहाँ से लॉजिक सोचना स्टार्ट करें। आप देखें 132 से दो सौ सड़सठ कैसे आएगा, ठीक है। आप देखें नंबर एकदम से बड़े हैं, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया है अगर गैप ज़्यादा है, एकदम से बड़ा आ रहा है तो आप मल्टीप्लाई करके ज़रूर देखें। अब अगर आपको 132 से दो सौ सड़सठ जाना है तो आपको कम से कम इसका दुगना तो करना ही होगा। तो आप देखें अगर आप 132 से एक दो सौ सड़सठ जाते हैं, इसका दुगना करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, तो आप कहेंगे दो दूनी चार, दो तिया छः, दो एकम दो, दो सौ चौंसठ मिला। अब दो सौ चौंसठ में आपको कितना ऐड करना होगा, तीन ऐड करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, टू सिक्सटी सेवन मिल जाएगा। सेम आप टू सिक्सटी सेवन से नेक्स्ट नंबर में कैसे जाएंगे, इसे दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, दो सत्ते कितना हो जाएगा यहाँ पे, दो सत्ते चौदह की चार, एक, दो छक्का बारह और एक तेरह और आपका एक दो एकम दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच सौ चौंतीस आ गया। अब यहाँ पे आप पाँच सौ अड़तीस जाने में आपको कितना ऐड करना पड़ेगा, चार, तो पाँच सौ अड़तीस। अब आपको लॉजिक समझ में आ गया होगा। आपको क्या लॉजिक समझ में आया होगा, पहले हमने नंबर को क्या करना है, डबल करना है, उसके बाद वन टू थ्री फोर जोड़ना है। तो यहाँ पे फोर जोड़ा, इससे पहले थ्री, तो इससे पहले कितना जुड़ेगा यहाँ पे टू जुड़ेगा, फिर उसके बाद वन। तो यानी कि आप ये कह सकते हैं यहाँ पे अगर हम बत्तीस को दो से मल्टीप्लाई करें तो आपके पास चौंसठ आएगा, और चौंसठ में हम क्या जोड़ेंगे, एक जोड़ेंगे तो आपको क्या मिलेगा, पैंसठ मिलेगा। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, पैंसठ होगा। नेक्स्ट आप देख सकते हैं पैंसठ को डबल करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, आप देखेंगे एक सौ तीस आएगा।
और 130 में आप दो जोड़ेंगे तो आपको 132 मिलेगा। तो आप देख सकते हैं पैटर्न आपको यहाँ पे दिख गया होगा। आपने पहले डबल किया तो सबसे पहले वन जोड़ा, फिर टू जोड़ा, फिर थ्री, फिर फोर, ठीक है। समझ में आ रहा होगा किस तरीके से हमने यहाँ पे जोड़ा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन अच्छे हैं यहाँ पे और आप देख सकते हैं इस तरीके के क्वेश्चन। ये जो पैटर्न है ये पहले भी पूछा गया है, यानी कि सी एच एस एल में आप देखें, सी जी एल में देखें, आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन सी पी ओ में देखें, आपको इस पैटर्न में क्वेश्चन मिल ही जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे देखें इसे किस तरीके से हम करेंगे। यहाँ पे आप दिमाग लगाएं, सोचें क्या हो सकता है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैंने आपको वही बताया कि आपको गैप देखना है, नौ चौदह चौबीस थर्टी नाइन फिफ्टी नाइन। गैप देखते ही आप देखते हैं छोटे छोटे नंबर है तो गैप यहाँ पे हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कितना मिला, प्लस फाइव का गैप मिला। यहाँ आप देखेंगे प्लस टेन का गैप मिला है। नेक्स्ट में आप देखेंगे तो आपको प्लस पंद्रह का गैप है और नेक्स्ट में यहाँ बीस का। तो ये तो आसान सा है, ठीक है। Plus five plus five plus five का गैप ऐड होते जा रहा है। तो नेक्स्ट गैप जो होगा वो कितने का होगा, प्लस पच्चीस का होगा। और पच्चीस यहाँ पे करेंगे नौ पाँच आपका कितना हो जाएगा, चौदह और एक पाँच दो सात एक आठ, एट्टी फोर इसका आंसर आ जाएगा, जो कि फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको गैप दिख रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे देखें इसे आप कैसे करेंगे, सोचें पाँच छः दस उन्नीस पैंतीस। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं, यहाँ भी आप सबसे पहले छोटे छोटे नंबर है तो गैप आप देखेंगे पाँच छः दस उन्नीस पैंतीस। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे जो गैप है प्लस वन का गैप है, नेक्स्ट में प्लस फोर का है और नेक्स्ट में प्लस नाइन का है। अब ये गैप देखते ही आपको लॉजिक समझ में आ गया होगा। लॉजिक क्या है, ये आपके स्क्वायर हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया है, जो मैंने आपको पहले बता दिया कि स्क्वायर, क्यूब और गैप आप देखेंगे बड़े नंबर है, मल्टीप्लाई करके हो सकता है, प्राइम नंबर हो सकता है, वही पैटर्न आप देखें, ठीक है। वहीं से आपको कहीं ना कहीं लॉजिक समझ में आ जाएगा। तो आप देखें ये एक का स्क्वायर है, ये दो का स्क्वायर है, ये तीन का स्क्वायर है, चार का स्क्वायर है। नेक्स्ट जो गैप आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, पाँच का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फाइव का गैप होगा और पाँच पाँच जीरो एक तीन दो पाँच और छः आ जाएगा। तो सिक्सटी इसका आंसर होगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या होगा, तीन सौ उनचालीस दो सौ चौरासी है, ठीक है। गैप देखें यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे गैप देखेंगे तीन सौ उनचालीस दो सौ चौरासी दो सौ उनतीस, ठीक है, नंबर आसपास है तो गैप हो सकता है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखें यहाँ से जो गैप है अगर आप माइनस फिफ्टी फाइव करते हैं तो आपको दो सौ चौरासी मिलेगा और यहाँ से फिर से आप देखें माइनस फिफ्टी फाइव करेंगे तो दो सौ उनतीस मिलेगा, ये तो आसान सा है। यहाँ भी आपका माइनस फिफ्टी फाइव का गैप है, ठीक है, वन सेवेंटी फोर मिलेगा। तो यहाँ से माइनस फिफ्टी फाइव करेंगे तो चौदह में से पाँच आपका नौ होगा और आपका यहाँ से कितना हो जाएगा, सोलह। तो सोलह में से आप पाँच करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, इलेवन आएगा, यानी कि आपका एक सौ उन्नीस इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन फर्स्ट है, ठीक है। समझ में आ रहा होगा, ये तो आसान क्वेश्चन है, गैप देखते आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसे करें, इसे आप करें और आप देख भी सकते हैं, आप पूरे क्वेश्चन करें जितने आप खुद से कर पा रहे हैं। तो आप ये भी नोट कर सकते हैं कि ये टोटल 25 क्वेश्चन है, 25 में से आप कितने खुद से कर पा रहे हैं, इससे भी आपको आइडिया लगेगा। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या होगा, मैंने आपको बताया है कि आप गैप हमेशा देखें, गैप देख के आपको आइडिया आएगा। तो यहाँ पे आप देखें क्या गैप हो सकता है, ठीक है, 75, 76, 84। अगर यहाँ पे आप देखेंगे 75 है, 76 है, 84 है, 11 है, 175 है। तो यहाँ पे गैप मुझे नज़र आ रहा है, ये जो गैप है प्लस वन का है। और नेक्स्ट में आप देखें यहाँ पे कितना है, प्लस एट है। और नेक्स्ट आप देखें यहाँ प्लस ट्वेंटी सेवन है और नेक्स्ट आपका प्लस सिक्सटी फोर है। अब आप देखें, इसको देख के आपका याद आ रहा है, ठीक है। इससे पहले गैप में स्क्वायर पूछा था, यहाँ पे आपका क्या है, ये क्यूब है। तो ये एक का क्यूब हो गया, ये आपका दो का क्यूब है। और नेक्स्ट आप देखें ये आपका तीन का क्यूब है और ये आपका कितने का है, चार का है। और जो अब गैप आएगा वो कितने का होना चाहिए, वो आपका पाँच का क्यूब होना चाहिए, यानी कि पाँच का क्यूब कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस। यहाँ पे मैं जिस तरीके से आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ वहाँ पे आपको लिखना नहीं है, आप सीधे गैप देखेंगे और सॉल्व करेंगे। तो पाँच पाँच दस की जीरो एक आ जाएगा, सात दो नौ दस की जीरो एक तीन सौ। तो इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा, तीन सौ, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब इसे सोचें यहाँ पे क्या होगा, अट्ठाईस है, सिक्सटी नाइन है, एट्टी एट है, ट्रिपल वन है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि शुरुआत से तो आप बता नहीं सकते, लेकिन वहाँ से बता सकते हैं सिक्सटी नाइन, एट्टी एट यहाँ से। तो यहाँ से आप गैप देख लीजिए, ठीक है। ये आपका सिक्सटी नाइन है, एट्टी एट है, ट्रिपल वन है, वन फोर्टी, वन सेवेंटी वन। तो यहाँ आप गैप देख लीजिए, छोटे छोटे नंबर, और यहाँ आपको बताना है यहाँ पे क्या आएगा, दो नंबर आपको बताने हैं, ट्वेंटी एट है। तो यहाँ से आप देखेंगे जो गैप आपका सिक्सटी नाइन और एट्टी एट दिख रहा है, तो यहाँ पे जो गैप दिख रहा है एक सत्तर हो गया, सत्तर आपका यहाँ पे उन्नीस का गैप दिख रहा है, ठीक है, प्लस नाइनटीन है यहाँ पे। और नेक्स्ट में आप गैप देखेंगे तो ये प्लस नाइनटीन है, तो ये प्लस ट्वेंटी थ्री का गैप दिख रहा है, ठीक है। अब आपको देख गैप देखते ही आइडिया लग जाएगा, दिमाग आपके पास आ जाएगा। और यहाँ पे आप देखेंगे ये प्लस ट्वेंटी नाइन है, ये नंबर देखेंगे क्या कैसे नंबर है, ये नंबर आपको दिख रहे होंगे प्राइम नंबर, ठीक है। तो थर्टी वन है, तो आपने देखा उन्नीस, तेईस, उनतीस, इकतीस से क्या सारे क्या हैं, प्राइम नंबर है। तो अब उन्नीस से पहले कौन सा प्राइम नंबर आता है, यहाँ पे प्लस सत्रह। तो यहाँ पे जो गैप होना चाहिए वो कितने का होना चाहिए, प्लस सत्रह का होना चाहिए। और नेक्स्ट में जो गैप होना चाहिए यहाँ से यहाँ, तो वो आपका कितने का होना चाहिए, प्लस तेरह का। और यहाँ जो गैप होना चाहिए वो आपका प्लस इलेवन का। तो गैप आपको समझ में आ गया। तो ट्वेंटी एट में प्लस इलेवन करेंगे तो आठ एक नौ, दो एक तीन, तो पहला आपका थर्टी नाइन आएगा। उसके बाद तेरह का गैप होगा तो आपका कितना आएगा, तो उनचालीस में से आप उनचालीस में आप तेरह ऐड करेंगे तो आप देखें नौ तीन बारह की दो एक तीन एक चार पाँच, फिफ्टी टू आ जाएगा। तो आप देखें उनचालीस और बावन आपका ऑप्शन में है कहीं पे, तो ये आपका है सेकेंड ऑप्शन, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। लॉजिक आपने देखा, गैप जो था वो सारे प्राइम नंबर का गैप था, आसान सा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
यहाँ पे देखें यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, फिर से आसपास के नंबर है, गैप देखेंगे हम eighty three, one one six, one six three, two twenty five, three zero three. तो गैप देखें तो यहाँ पे आप देखेंगे गैप अगर आपको नज़र में आएगा तो तैंतीस एट्टी थ्री से एक सौ सोलह, तो यहाँ पे प्लस थर्टी थ्री होगा, ठीक है, प्लस थर्टी थ्री का गैप है, तीन तीन छः आठ तीन ग्यारह, ठीक हो गया। नेक्स्ट में गैप देखेंगे तो यहाँ पे कितना है, प्लस फोर्टी सेवन का गैप है। नेक्स्ट गैप देखेंगे प्लस सिक्सटी टू है और नेक्स्ट देखेंगे आप प्लस सेवेंटी एट है। तो यहाँ से अब आपको समझने के लिए इसका डबल गैप देखना पड़ेगा, इसमें फिर से गैप देखना पड़ेगा, लॉजिक आपको तभी समझ में आएगा। अब यहाँ देखें कितने का गैप है, प्लस चौदह है। नेक्स्ट देखेंगे आप यहाँ पे कितना है, प्लस पंद्रह है और यहाँ देखेंगे प्लस सोलह है। तो अब आपको समझ में आ गया plus one plus one add हो रहा है, तो नेक्स्ट जो गैप होगा वो प्लस सत्रह का होगा और सत्रह सेवेंटी एट में ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, सात सात चौदह पंद्रह एक सात एक आठ, नाइन्टी फाइव का गैप होना चाहिए आंसर। और इसमें तो यहाँ देखेंगे आपका कितना होगा, पाँच तीन आठ नौ तीन, तो तीन सौ अट्ठानब्बे इसका आंसर होगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे करें, खुद से करें, ट्राई करें, गैप देखें, गैप देख के आपको आइडिया आने लग जाएगा, ठीक है। मैं क्वेश्चन यहाँ पे लिख देता हूँ, one forty, two twenty one, two eighty five, three thirty four, three seventy, three ninety five. तो यहाँ पे अगर आप गैप देखेंगे तो ये आपको यहाँ से जो गैप है ये साठ बीस अस्सी प्लस एट्टी वन का आ गया। प्लस एट्टी वन देखते ही आपके दिमाग में एक चीज़ तो आ जानी चाहिए कि स्क्वायर हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट गैप देखेंगे तो प्लस सिक्सटी फोर आ गया। देखो ये भी स्क्वायर, ये भी स्क्वायर, अब आके आपको घटाने की ज़रूरत भी नहीं है, फिर भी आप घटा सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको आइडिया ज़रूर आ जाएगा लॉजिक का। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपको प्लस फोर्टी नाइन का गैप दिख रहा है। नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे कितना है, प्लस फोर्टी नाइन है, फिर प्लस थर्टी सिक्स है और यहाँ आप देखेंगे ये कितना है, प्लस ट्वेंटी फाइव है। तो ये आपको सारे क्या हैं, स्क्वायर हैं। नौ का स्क्वायर है, ये आपका आठ का स्क्वायर है, ये आपका सेवन का स्क्वायर है, ये सिक्स का स्क्वायर है और ये आपका फाइव का स्क्वायर। तो नेक्स्ट किसका स्क्वायर आएगा आपका, चार का स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे सोलह आना चाहिए, प्लस सोलह। तो सोलह यहाँ पे ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, चार सौ ग्यारह, ठीक है। तो आपका आंसर कौन सा होगा, सेकेंड ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे इसे करें, ट्राई करें किस तरीके से आप इसे करेंगे। यहाँ पे twenty five, forty three, sixty seven, one one five, two one one है, ठीक है। फिर से आप यहीं गैप निकालें, यहीं से आप लॉजिक ढूंढ सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन मार्क यहाँ पे बताना है, forty three, sixty seven, one one five, two double one. तो यहाँ पे गैप देखेंगे तो यहाँ पे आपको गैप कितने का नज़र आएगा, चार तीन सात चार दो छः, प्लस ट्वेंटी फोर का आएगा। नेक्स्ट में आप गैप देखेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा आपके पास, तीन तैंतीस पाँच चौबीस अड़तालीस, फोर्टी एट का गैप आपको नज़र आएगा। और नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे आपका गैप प्लस आपका 85, 85 और 96, तो 96 आ गया। अब इनको देख के आपको आइडिया आ रहा है, ये देखो 24 का डबल 48 है, 48 का डबल छियानबे है, ठीक है, ये डबल डबल है। तो यहाँ पे जो गैप आना चाहिए इसके बीच में वो कितने का आना चाहिए, 12 का आना चाहिए, ठीक है, 12 दूनी 24 होगा, डबल होना चाहिए। और नेक्स्ट यहाँ और इस नंबर के बीच में प्लस सिक्स का आना चाहिए, ठीक है, छः का दुगना बारह, इस तरीके का गैप है। आप 25 में छः ऐड करेंगे तो आपके पास क्या आंसर आ जाएगा, 31। तो ये इसका आंसर होगा 31, सेकेंड ऑप्शन, ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। किस तरीके से वो भी मैंने आपको बता दिया, लॉजिक आप देख सकते हैं, आसान सा लॉजिक है, गैप आपको देखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब इसे देखें, ये तो आसान सा लग रहा है, ठीक है। ये तो देखें आप, बारह दूनी चौबीस यहाँ पे दिया गया है, चौबीस, ठीक है, बारह दूनी चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर और बहत्तर चक्को हो जाएगा यहाँ पे कितना, चार दूनी आठ, सात चक्को अट्ठाईस, ठीक है, दो सौ अट्ठासी इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। आप देख सकते हैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये नंबर मिल रहा है, ठीक है, और चौबीस और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे बहत्तर, और बहत्तर और चार को मल्टीप्लाई करके दो सौ अट्ठासी, ठीक है। या आप ये भी कह सकते हैं बारह का दुगना किया चौबीस, चौबीस का तिगुना किया यहाँ पे बहत्तर है, और बहत्तर का चार गुना किया अट्ठासी, और इसमें लॉजिक अल्टरनेट लॉजिक भी बोल सकते हैं, दो से तीन प्लस वन प्लस वन, इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। दो सीरीज को मिला के एक सीरीज बनाई गई है, या आप पहले तरीके से भी बोल सकते हैं। तो आंसर इसका हो जाएगा दो सौ अट्ठासी, आसान सा आंसर है। नेक्स्ट है आपका आठ सत्रह छत्तीस पिछहत्तर एक सौ चौवन। अब आप यहाँ पे देखेंगे पिछहत्तर आपको एक, एक पिछहत्तर और एक सौ चौवन के बीच में आपको बड़ा गैप नज़र आ रहा है, और यहाँ पे आप मल्टीप्लाई वाला ज़रूर देख सकते हैं। आप देखेंगे अगर आठ दूनी सोलह प्लस एक सत्रह होता है, तो लॉजिक क्या है यहाँ पे, अगर आठ दूनी सोलह प्लस एक करेंगे आपको नेक्स्ट नंबर मिलेगा सत्रह, और सत्रह दूनी चौंतीस प्लस एक दो करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, छत्तीस मिलेगा। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमने दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, पहले एक जोड़ना है फिर दो, ठीक है, ये लॉजिक इससे पहले भी आ चुका है। अब आप देखें छत्तीस को आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास बहत्तर आएगा, लेकिन यहाँ पे ऐड कितना करेंगे तीन, तो आपको कितना मिल जाएगा सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव का डबल करेंगे तो आपके पास वन फिफ्टी और ऐड करना है आपको फोर, तो वन फिफ्टी फोर मिल गया। तो लॉजिक अब आसान सा है, वन फिफ्टी फोर का डबल करना है और इसमें ऐड करना है कितना फाइव, ठीक है, यहाँ one two three four five add होगा। तो वन फिफ्टी फोर का अगर आप डबल करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, दो चक्को आठ, दो पंचे दस की जीरो और आपका एक, दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ आठ, तीन सौ आठ में पाँच ऐड करेंगे तो आपके पास कितना हो जाएगा तीन सौ तेरह। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, आसान है, ठीक है, लॉजिक आपका रिपीट है तो आपने प्रैक्टिस की होगी तो आप इसे आसानी से कर रहे होंगे। नेक्स्ट देखें साठ आठ बारह इक्कीस सैंतीस है, तो यहाँ पे सोचें यहाँ पे क्या लॉजिक होगा।
ठीक है, सात और आठ है तो यहाँ पे सबसे पहले आप गैप ही देख लीजिए, छोटे नंबर है तो गैप ढूंढना भी आसान है। सात आठ बारह इक्कीस सैंतीस, तो यहाँ पे आप गैप देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्लस वन का गैप दिखेगा और यहाँ प्लस फोर, ठीक है। ये गैप देखो एक ही पेपर में सेम पैटर्न में दूसरा क्वेश्चन भी आ रहा है, तो आप देखें यहाँ पे प्लस नाइन का गैप है, ठीक है, स्क्वायर गैप है प्लस सोलह, तो नेक्स्ट कितना होना चाहिए, तो सारे स्क्वायर हैं, एक दो का स्क्वायर तीन का चार का, तो ये आपका पच्चीस होना चाहिए। तो सैंतीस में पच्चीस जोड़ेंगे तो सात पाँच बारह की दो एक तीन दो पाँच एक छः, तो सिक्सटी टू इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें नौ दस बाईस सिक्सटी नाइन दो सौ अस्सी है। यहाँ पे देखें, यहाँ पे फिर से वही है, आप देखें यहाँ पे किस तरीके से आप सोच सकते हैं मल्टीप्लाई होगा। आप सिक्सटी नाइन और टू एट्टी को देखेंगे तो यहाँ पे गैप जो आ रहा है बहुत बड़ा नंबर आ रहा है, तो बड़े नंबर में अगर आपको जाना है तो कहीं ना कहीं आपको या तो स्क्वायर करना होता है या आपको मल्टीप्लाई करना होता है। तो सीरीज में तो आप मल्टीप्लाई करेंगे। आप देखें अगर आप नौ को एक से मल्टीप्लाई करते हैं और इसमें एक ऐड करते हैं तो आपको दस मिल रहा है, ठीक है। आप देख रहे हैं सेम पैटर्न आपका रिपीट हो रहे हैं। उसके बाद आप देखें दस को दो से मल्टीप्लाई किया, दस दूनी बीस और दो ऐड किया, जिससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं उतना ही ऐड कर रहे हैं तो बाईस मिल रहा है। अब बाईस को आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे छियासठ आएगा और इसमें तीन ऐड करेंगे तो आपके पास सिक्सटी नाइन आ जाएगा। सिक्सटी नाइन को आप फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास टू सेवेंटी सिक्स आएगा और इसमें आप फोर ऐड करेंगे तो आपके पास टू एट्टी आ जाएगा। अब टू एट्टी को आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, फाइव से, और ऐड प्लस कितना करना है, फाइव। तो टू एट्टी को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, चौदह सौ आएगा और इसमें आप पाँच ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, चौदह सौ पाँच आ जाएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको, लॉजिक आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे आपको बताना है चौथे बॉक्स में, ठीक है, वही है आपका लॉजिक वही है, ठीक है। यहाँ पे आप गैप देख लीजिए, ठीक है। गैप अगर यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे आपको गैप कितने का नज़र आएगा, दो सौ अट्ठासी का गैप नज़र आ रहा है। उसके बाद नेक्स्ट में आप गैप देखें तो यहाँ पे कितने का है, दो सौ बयानबे का। तो अब यहाँ पे आप सोच सकते हैं कि पहले दो सौ अट्ठासी का था, फिर दो सौ बयानबे का था, हो सकता है देखो दो सौ अट्ठासी से दो सौ बयानबे में गए तो आपको चार ऐड करना पड़ा। अब नेक्स्ट में आप यहाँ पे सोच सकते हैं कि दो सौ छियानबे का गैप हो सकता है, लेकिन आप देखेंगे दो सौ छियानबे में अगर यहाँ जोड़ेंगे तो छः और तीन नौ आ रहा है, यूनिट डिजिट आपकी कितनी आ रही है, नौ आ रही है, लेकिन ऑप्शन में कहीं नहीं है, तो आपको प्लस चार वाला नहीं है, ठीक है, वो वाला लॉजिक नहीं है। तो अब यहाँ पे आपको दूसरा सोचना पड़ेगा कि और क्या हो सकता है, ठीक है। हो सकता है कि पहले वाले में दो सौ अट्ठासी का है, दो सौ बयानबे का है, फिर से दो सौ अट्ठासी का गैप हो, तो यहाँ पे अगर आप एक बार दो सौ अट्ठासी जोड़ के देखेंगे तो आपको कितना नज़र आएगा, आपको यहाँ पे दो सौ अट्ठासी जोड़ेंगे तो यहाँ पे पंद्रह सौ इकतीस नज़र आएगा। तो आप देख सकते हैं पंद्रह सौ इकतीस। अब आप आगे चेक करेंगे तो यहाँ पे फिर से अभी देखो दो सौ अट्ठासी जोड़ा, फिर दो सौ बयानबे, फिर दो सौ अट्ठासी जोड़ा। अब नेक्स्ट में आपका कितना जोड़ना होगा यहाँ पे दो सौ बयानबे। अगर आप पंद्रह सौ इकतीस में दो सौ बयानबे जोड़ते तो आपको अट्ठारह सौ तेईस मिलेगा। आप जोड़ के देख ले, दो एक तीन हो गया, नौ तीन बारह की दो हासिल एक हो गया, और आपका पाँच दो सात एक आठ और एक अट्ठारह सौ तेईस आ गया। तो समझ में आ गया होगा, लॉजिक आसान सा है, बस आपको देखना है किस तरीके से यहाँ पे कर रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन आपके पास सारे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसे देखें यहाँ पे क्या होगा, तो ये भी आसान सा लग रहा है, मल्टीप्लाई है। आप देख सकते हैं यहाँ 840 7 से शुरू हुआ है, लेकिन 840 कितना बड़ा नंबर है, तो बड़े नंबर में तो आपको मल्टीप्लाई करके ही जाएंगे। आप देखें 7 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 7 मिलेगा, फिर 7 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 14 मिलेगा, 14 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 42, और 42 को आप 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 दूनी 8, 4 चौको 16, आसान सा है, 168 इसका आंसर आ जाएगा। और 168 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास 840 मिलेगा। ठीक है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं, ठीक है, आसान सा लॉजिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे देखें, इसे आप कैसे करेंगे, सोचें यहाँ पे क्या लॉजिक हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे आप गैप देख लीजिए, अगर आपको गैप नज़र आता है तो गैप से आप लॉजिक ढूंढ सकते हैं। ठीक है, 199 281 है तो आसपास के नंबर है, तो यहाँ पे गैप ही होगा जहाँ तक। ठीक है, गैप देख के ही आप लॉजिक देखेंगे। तो यहाँ पे आप देखें गैप, तो यहाँ से आपको गैप नज़र आएगा। ये आपका कितने कितना गैप है, ये आपका 38, ठीक है, सात सात चौदह पंद्रह, ठीक है, 38 का गैप है। नेक्स्ट में आप देखेंगे तो यहाँ से आपका 15 35 50 का गैप है। नेक्स्ट में आप देखेंगे तो यहाँ से आपका जो गैप आ रहा है ये 64 का गैप आ रहा है। और नेक्स्ट जो गैप है ये आपका है, ठीक है, एक दो सौ इक्यासी एक बयासी, बयासी का गैप है। ठीक है, अब डबल गैप देखें, यहीं से आपको लॉजिक समझ में आएगा। तो यहाँ पे आपका प्लस बारह का गैप है। नेक्स्ट में आप देखें प्लस चौदह का है, फिर आपके पास प्लस अट्ठारह का है। तो अब आप देखें इसमें क्या पैटर्न है, आप देखें यहाँ पहले प्लस दो, ठीक है, बारह चौदह अट्ठारह, तो यहाँ से आप कह सकते हैं कि ये आपका, फिर से आप गैप देख लीजिए, प्लस दो का हुआ, फिर यहाँ से आपका प्लस चार का है, तो यानी कि प्लस दो प्लस दो बढ़ रहा है। तो अब नेक्स्ट में कितना होना चाहिए, प्लस सिक्स का गैप होना चाहिए, यानी कि प्लस सिक्स का होगा तो यहाँ पे जो गैप आएगा वो आपका प्लस चौबीस का आएगा। तो चौबीस का आएगा तो यहाँ आपका कितना, चार दो छः आठ दो दस, एक सौ छः का गैप होना चाहिए इसके बीच में, आंसर के बीच में। तो छः एक सात आठ दो एक तीन, तीन सौ सत्तासी इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन फर्स्ट है। ठीक है, आसानी से आपने देख लिया, गैप से आपको नज़र आ गया होगा किस तरीके से यहाँ पे गैप है। ठीक है, आप देख सकते हैं डबल गैप होता है, ट्रिपल गैप भी हो सकता है, इस तरीके से आप सोचें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे देखें, इसे सॉल्व करें, लगाएं दिमाग, यहाँ पे क्या हो सकता है, क्या लॉजिक होगा। तो यहाँ पे आप देखें आपके पास 28 है, फिर 27 है, फिर 52 है, फिर 153 है। फिर से आप देख सकते हैं 52 और 153 में गैप ज़्यादा है तो मल्टीप्लाई हो सकता है। अब देखो 28 से 27 जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, 28 को आप 1 से मल्टीप्लाई करेंगे और 1 माइनस करेंगे तो आपको 27 मिल जाएगा। ठीक है, आसानी से मिल रहा है। फिर आप देखें 27 से 52 जाना है तो आप देखेंगे 27 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, 27 दूनी कितना होता है, 54 होता है, और 52 चाहिए तो 2 माइनस करना होगा तो आपको 52 मिल रहा है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके का लॉजिक है। 52 को हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे और 3 ही माइनस करेंगे, तो 52 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन दूनी छः, पाँच तिया पंद्रह, एक सौ छप्पन, और तीन माइनस करेंगे तो 153 मिल गया। नेक्स्ट नंबर कैसे मिल रहा है आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको 153 को किससे मल्टीप्लाई करना है, 4 से, और माइनस कितना करना है, चार ही माइनस करना है। तो चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, छः सौ बारह आएगा। और छः सौ बारह में से आप चार माइनस करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, छः सौ आठ आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन छः सौ आठ होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको, आसान सा क्वेश्चन है। ठीक है, लॉजिक आपने इस तरीके के लॉजिक आप देख रहे हैं, पहले भी कराए हैं और यहाँ पर भी यही लॉजिक है। कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ देखें, यहाँ पे क्या लॉजिक होगा, सोचें। ठीक है, यहाँ आप देखें पैंतीस है, चौंतीस है, फिर बयालीस है, फिर छत्तीस है, फिर पचास है, फिर चालीस है। जब इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, मैं अपने पहले जितने भी मैंने number series कराए हैं उसमें इस टाइप के क्वेश्चन आए हुए हैं, एक नंबर बड़ा एक छोटा, एक बड़ा एक छोटा। तो इसमें आपके दो सीरीज मिला के एक सीरीज बनाई जाती है। इनको कैसे करते हैं वो भी मैंने बता दिया। तो यहाँ पे दो सीरीज हैं, आप देखें अगर पैंतीस से बयालीस जाएंगे तो आपको यहाँ कितना ऐड करना पड़ेगा, प्लस सेवन। बयालीस से पचास गए तो प्लस एट ऐड करना पड़ा। और अब नेक्स्ट में आप पचास से यहाँ जाएंगे तो आपको कितना ऐड करना पड़ेगा, सात सात किया फिर आठ किया तो यहाँ पे आप प्लस नाइन करेंगे। और फिर नाइन से आप यहाँ सिक्सटी नाइन में जाएंगे तो प्लस दस करेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पे नाइन ऐड करेंगे तो पचास से नाइन तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फिफ्टी नाइन आ जाएगा। अगर आप ऑप्शन देखेंगे एक ही ऑप्शन है तो आपका यही आंसर होगा। आप बाकी दूसरी वाली सीरीज में भी आप लॉजिक लगाएं, चौंतीस से छत्तीस गया तो प्लस दो ऐड किया, ठीक है, और छत्तीस से आपका चालीस गया तो प्लस चार ऐड किया। आप देख रहे हैं प्लस दो प्लस दो इंक्रीज हो रहा है, वहाँ प्लस वन हो रहा था, तो यहाँ पे आपका कितना होना चाहिए, प्लस सिक्स होना चाहिए। और प्लस सिक्स इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे फोर्टी सिक्स आएगा। तो आप देख सकते हैं फोर्टी नाइन और फोर्टी सिक्स इसका आंसर आ गया, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। ठीक है, आसान है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखें यहाँ पे क्या लॉजिक होगा, सोचें। इक्कीस बयालीस, इक्कीस पैंतालीस, एक सौ अस्सी, एक सौ पिचासी है। यहाँ पे क्या होगा, आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ से आपको आइडिया लगेगा। तो आप देखें इक्कीस है, पैंतालीस है, एक सौ अस्सी है, ठीक है, पैंतालीस और एक सौ अस्सी देखें बड़ा नंबर है, यानी कि बड़ा नंबर है तो मल्टीप्लाई करके ही आएगा। और उसके बाद एकदम से एक सौ पिचासी है, छोटा नंबर है तो छोटा नंबर है तो गैप होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे, अगर मैं लॉजिक बताऊँ, अगर आप पैंतालीस से एक सौ अस्सी जाना है तो आपको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आप बताएं। अगर पैंतालीस से एक सौ अस्सी जाना है तो आपको चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पैंतालीस चक्को एक सौ अस्सी होगा। अब एक सौ अस्सी से पिचासी जाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, पाँच ऐड करना पड़ेगा, तो वन एट्टी फाइव। अब देखो ये लॉजिक पहले भी रिपीट हो चुके हैं, पहले अगर आपने प्रैक्टिस की होगी तो ये लॉजिक देखना आसान होगा। तो आपने देखा यहाँ से आपने एक बार मल्टीप्लाई किया फिर उसके बाद ऐड किया, तो ये यहाँ पे पैटर्न है। तो आप देखें यहाँ पे पाँच ऐड किया और इससे पहले नंबर पाँच से पहले क्या आता है, चार आता है, उससे मल्टीप्लाई कर लिया। तो अब इससे पहले क्या होगा, इससे पहले आप ऐड करेंगे और क्या ऐड करेंगे, तीन ऐड करेंगे। तो पैंतालीस में पैंतालीस कैसे आएगा, अगर आप बयालीस में तीन ऐड करते हैं तो आपको क्या मिल जाएगा, पैंतालीस मिल जाएगा। अब इससे पहले क्या होना चाहिए, मल्टीप्लाई होना चाहिए, और किससे मल्टीप्लाई होना चाहिए, दो से। तो अब यहाँ पे देखें इक्कीस है, इक्कीस तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, बयालीस मिलेगा। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से आपको नंबर मिल रहे हैं, बयालीस, पैंतालीस, एक सौ अस्सी, एक सौ पिचासी। तो यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, फोर्टी टू होगा, थर्ड ऑप्शन। ठीक है, आप देख सकते हैं मैंने आपको क्या बताया, पैंतालीस से यहाँ पे हमने क्या किया, चार से मल्टीप्लाई किया और नेक्स्ट वाले में पाँच ऐड कर दिया। अब यहाँ पे बयालीस होता तो आप क्या करते, इक्कीस सौ दो से मल्टीप्लाई करते बयालीस, और नेक्स्ट नंबर दो के बाद तीन आता, तीन को ऐड कर लेते। तो इस तरीके का पैटर्न है, पहले दो से मल्टीप्लाई, फिर नेक्स्ट नंबर तीन को ऐड, फिर चार से मल्टीप्लाई, फिर नेक्स्ट नंबर पाँच को ऐड, ठीक है। ये पैटर्न कई बार पूछा गया है, ठीक है। आप पहले क्वेश्चन जो भी मैंने कराए हैं आप उन्हें ज़रूर देखें, ये पैटर्न आपको उसमें कई बार दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टी टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ देखें, इसे ट्राई करें, इसे कैसे करेंगे, सोचें इसमें क्या होगा, ठीक है। लॉजिक ही नज़र आ रहा था तो आसान सा लॉजिक है शायद। देखो आठ प्लस दो का है गैप, फिर प्लस तीन का है, फिर प्लस फाइव का गैप है, ये तो आसान सा है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइम नंबर ही है, प्लस सेवन है, प्लस इलेवन। आप देख रहे हैं प्राइम नंबर प्राइम नंबर से भी कितने क्वेश्चन आ गए हैं, दो से तीन क्वेश्चन आ गए हैं। तो आप देख सकते हैं ये गैप भी होता है, तो यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, प्लस तेरह, तो छः तीन नौ आठ एक नौ, तो नाइन्टी नाइन इसका आंसर होगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन है, सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें, इसे करें, यहाँ पे क्या होगा, ठीक है। लंबे sixty five, eighty eight, seventy seven है, तो मैंने बताया है ऐसे में फिर से देखो ये पैटर्न फिर से आ गया, जहाँ पे दो दो सीरीज मिला के एक सीरीज बनाई जाती है। तो आप देखें सिक्सटी फाइव है, एट्टी एट है, फिर सेवेंटी सेवन है, फिर एक बड़ा नंबर एक छोटा नंबर। तो यहाँ पे आपका देखें दो सीरीज मिला के एक सीरीज है, तो अगर आप देखेंगे सिक्सटी फाइव से सिक्सटी सेवन सेवेंटी सेवन है, तो आप यहाँ पे कितना ऐड करेंगे, प्लस बारह करेंगे, सेवेंटी सेवन मिलेगा। सेवेंटी सेवन से नाइन्टी वन है तो प्लस चौदह करेंगे, ठीक है। यहाँ पे नाइन्टी वन से आपके ना बारह चौदह प्लस सोलह करके आएगा, तो प्लस सोलह करेंगे तो छः एक सात और नौ नौ एक दस, एक सौ सात इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन है। आप इसे आगे भी चेक करेंगे तो यहाँ आप देखेंगे सोलह हुआ, तो यहाँ पे गैप जो है प्लस अट्ठारह का गैप है, ठीक है। तो और नेक्स्ट सीरीज देखेंगे अट्ठासी से अट्ठानबे, यहाँ पे प्लस दस है, और अट्ठानबे से एक सौ आठ प्लस दस का गैप है, और यहाँ से एक सौ अट्ठारह प्लस दस का है। तो समझ में आ गया किस तरीके से मैंने बताया। ये पैटर्न भी आप देख रहे हैं, एक ही पेपर में दो तीन क्वेश्चन इस तरीके से पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसे आप ट्राई करें किस तरीके से आप करेंगे, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन है, यहाँ पे सोचें क्या लॉजिक हो सकता है, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है, मैं आपको बताता हूँ। आप गैप देखेंगे नौ एक सौ अट्ठानबे दो सौ तिरपन, तो कम गैप है, तो यहाँ पे आप गैप देख सकते हैं seventy eight ninety three question mark one fifty three है, वन नाइन्टी एट है और टू फिफ्टी थ्री है। तो यहाँ पे आप गैप देखेंगे तो यहाँ पे आपको गैप नज़र आएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपका बारह तीन पंद्रह, पंद्रह का गैप है, और यहाँ देखें यहाँ पे कितने का गैप है, एक सौ तिरपन से एक सौ अट्ठानबे, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा पाँच और ये आपका चार, पैंतालीस का है, ठीक है। और नेक्स्ट में आप यहाँ गैप देखेंगे तो ये आपको कितने का नज़र आएगा, दो और तिरपन पचपन का, तो प्लस फिफ्टी फाइव है। तो आप देखें कि ये पैंतालीस से पचपन में गया तो प्लस दस का इंक्रीज हो रहा है, प्लस दस इंक्रीज हो जाता है, यानी कि प्लस दस का गैप होगा। तो यहाँ पे जो गैप होगा वो कितने का होगा, पंद्रह में प्लस दस करेंगे तो आपका पच्चीस का गैप होना चाहिए। तो यहाँ पे जो आंसर आ जाएगा पाँच तीन आठ और नौ दो ग्यारह, एक सौ अट्ठारह आएगा। और नेक्स्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो गैप होना चाहिए प्लस दस का, यानी कि प्लस पैंतीस का गैप होना चाहिए और प्लस पैंतीस का गैप है भी, ठीक है। समझ में आ गया होगा किस तरीके से ये सारे पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन ख़त्म होते हैं, ठीक है। आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है, सॉरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, सपोर्ट करें। जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा मैं भी वीडियो बनाऊंगा, लोग देखेंगे तो मुझे वीडियो बनानी पड़ेगी। लेकिन आप शेयर करते नहीं हैं, कई लोग देखते हैं लाइक नहीं करते हैं, तो सपोर्ट करते रहें, आपका सपोर्ट मिलते रहेगा तो वीडियो भी आते रहेंगे। तो यहीं पे ख़त्म करते हैं इसे। Thank you.